शुमाहापुराण की कथा दिखा देती है कि घर में रहने वाली धर्म पत्नी अपने पत्ती को बल देती है एक इंच जगाए ना लेली ना तुमारे भाई ने चिंता मत करो और एक पत्नी वह होती है अगर पारवती जी चाहती तो कह देती कि पूरा मरत तुम पियो मचा दो अंड़ाओ एक पत्नी वह होती है एक इंच जगा तुमारे भाई ने लेली है केस लगाओ लड़ो तलवार लेकर जाओ जाओ उसका खून कर दो उसका कतल कर दो और एक पत्नी वह होती है एक इंच लेली ना जाने दो फास की रकम लेली ना जाने दो थोड़ा ससुर की प्र इसा कर लेंगे हम एक इंच जगा पुरा खूरा जये हैंगे यह जाएंगे आपका भरोत का होना चाहिए आपका विश्वास पका होना चाहिए शंकर के पर चाह謁 Give a कर का महादेव को पर जड़ा रहे होती है जो कि एक इंच जगा गई है न वो एक इंच के बल पर कितना देदेगा वो शंकर खुद ही जान सकता है